हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। तो इस वीडियो में हम देखेंगे किस तरह से हम Google account को रिमूव कर सकते हैं अपने Windows 11 ऑपरेटिंग सिस्टम से, वो भी बहुत ही सिंपल तरीके से। तो चलिए अपनी वीडियो को। तो सबसे पहले आप क्या कीजिए, ब्राउजर में जाइए। जिस किसी ब्राउजर में आपने Google account से लॉगिन किया होगा, जीमेल अकाउंट से लॉगिन किया होगा, उस अकाउंट में, उस ब्राउजर में जाइए। इस किस में मैं google क्रोम को गया हूँ, आप अपने ब्राउजर में चले जाइए। और यहाँ पे मैंने google डॉट कॉम को गया हूँ मैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे google डॉट कॉम है या फिर google को गया हूँ, आप google को भी जा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको जीमेल, इमेज और आपका प्रोफाइल पिक्चर दिखाई देगा। तो यहाँ से आप इसे क्लिक कर दीजिए और साइन आउट कर लीजिए। तो आप Google account से साइन आउट हो चुके हैं। लेकिन आप जैसे इधर को देखिए साइन इन को जाएंगे, देखिए साइन इन को गया तो आपका जो नेम है वो भी यहाँ पे दिखाई देता है और कुछ डेटा इसके अंदर ब्राउजर में सेव भी रहता है। उस डेटा को भी हमें रिमूव करना है, तभी ये कंप्लीटली रिमूव हो जाएगा आपका अकाउंट। ओके, तो कोई भी यहाँ से आपका नाम तो जान सकता है, आपका ईमेल आईडी, तो आपके जीमेल में लॉगिन भी कर सकता है। इसलिए इसको बंद करने के लिए यहाँ से देखिए रिमूव एंड अकाउंट को जाएंगे हम और उसके बाद इसे माइनस के बटन के ऊपर देखिए यहाँ पे माइनस बटन है, उसके ऊपर हम क्लिक करेंगे और ये पूछेगा रिमूव करना है या नहीं, तो हमें रिमूव करना है तो यस रिमूव कर लेंगे। तो यहाँ से ये रिमूव हो चुका है, नेम नाम जो है वो रिमूव हो चुका है। तो उसके बाद हमें और एक जगह से कुछ डेटा को रिमूव करना पड़ेगा। तो यहाँ से हम जाएंगे, तो देखिए ये तीन डॉट को जाएंगे और यहाँ पे हम सेटिंग्स में जाएंगे। सेटिंग्स में जाने के बाद पायरेसी एंड सिक्योरिटी में जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए क्लियर ब्राउजिंग डेटा होगा, उसके ऊपर क्लिक करेंगे। तो देखिए यहाँ पे बेसिक्स है, तो हमें जाना है एडवांस में, तो एडवांस के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए लास्ट हॉर्स है, उसे क्लिक करेंगे और ऑल टाइम के ऊपर जाएंगे और सारे जो बॉक्सेस है उसे हम चेक कर लेंगे, सबको हम बराबर का ये चेक बॉक्स का साइन लगा देंगे। ओके, उसके बाद यहाँ पे ऑल टाइम लिखेंगे, यहाँ पे ऑल टाइम लिखेंगे और यहाँ पे क्लियर डेटा के ऊपर क्लिक कर देंगे। तो हमारा डेटा यहाँ से क्लियर हो चुका है। तो उसके बाद फिर से एक बार इसे क्लोज करेंगे, हम google में जाएंगे फिर से एक बार। तो किसी किसी ब्राउजर में या फिर google क्रोम में भी देखिए यहाँ पे एक प्रोफाइल पिक्चर करके लिखा है यहाँ पे टॉप में, ये google क्रोम में होता है और ब्राउजर में किसी किसी ब्राउजर में होता है, किसी ब्राउजर में नहीं होता। इसके ऊपर आप क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे आपको अदर प्रोफाइल्स करके मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक कर दीजिए। तो देखिए अगर आपको यहाँ पे आपका नाम या फिर आपके जीमेल ईमेल का नाम मिलता है या फिर आपके Google account का नाम मिलता है तो उसे आप यहाँ से डिलीट कर दीजिए। देखिए ये वन पर्सन है, देखिए यहाँ पे मेरा जो कोई भी जीमेल था या फिर google का अकाउंट था वो यहाँ पे भी सेव है। तो इसका डिलीट करने के लिए यहाँ पे जाएंगे, इस थ्री डॉट्स के ऊपर क्लिक करेंगे और डिलीट के बटन के ऊपर क्लिक करेंगे। तो ये यहाँ से ब्राउजिंग हिस्ट्री और ऑटोफिल डेटा ये भी यहाँ से डिलीट करेगा। आपका कोई पासवर्ड होगा, बुक मार्क होगा, वो भी यहाँ से डिलीट हो जाएगा। तो यहाँ से हम डिलीट करेंगे तो ये अकाउंट यहाँ से भी डिलीट हो चुका है। तो इसे हम क्लोज करेंगे। उसके बाद हम साइन इन को जाएंगे तो देखिए यहाँ पे आपको आपका जीमेल का नाम भी नहीं आएगा। तो दोस्तों ये सिंपल तरीका था अपने Google account को अपने google क्रोम से Windows 11 में रिमूव करने का, बहुत ही सिंपल तरीके से। तो दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करना तो कतई मत भूलिए। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।